Hello friends, welcome to my channel KPI Associates दोस्तों, आज मैं आपको पताँगो कि PZIP software को use करके आप किसी भी file पे कैसे एक password set कर सकते हैं तो पहले हम PZIP software को install करेंगे PZIP Yes यहाँ पर PZIP भूल जुका setup Next Accept the agreement Next दोस्तों यहाँ दियाँ जीजिए आपको standard installation नहीं करना है आप custom installation करना है Next Next दोस्तों उसके बाद context menu आएगा उसमें आपको कुछ नहीं करना है next करना है सिरफ उसके बाद यहाँ पर एक send to आएगा send to में सबसे नीचे आपको एक encraft P मिलेगी encrypt भी उसमें टिक करना है बस आपको ओके next उसके पाद associations आएगा उसमें भी आपको कुछ नहीं करना है सिरफ next करना है next install प्सक्तु नहीं प्सकेशक तब तक मैं इसके एक test file बना रहेते हैं test जिसके आप देख सकते हैं पीजिव इंस्टॉल होगा है ओके फिनिश इसके बाद हमने एक test file बनाई है यह खाली है हमें इसपे अगर password set करना है तो हमें इसपे right click इसमें send to पर जाके encrypt आएगा उसपे encrypt आपको click करना है जो भी आपको password set करना यहाँ पर डाल दीजिए जैसे मैंने आप setup कर दिया 123456789 कुछ भी confirm करना यहाँ आपको दे सकते हैं एक test file की अभी यह zip बन गई है इससे आप use करेंगे अपन करेंगे उसमें देखेंगे तो इसमें यह password मांगेगा आपसे तो वही same password डालना है ओके और आप भी देख सकते हैं कि यह खुल गई है इसमें आप password set हो चुका है थैंक्यू friends for watching मैं वीडियो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इस पर एक like देने बनता है और comment भी दरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलेगा